Hello everyone, welcome to Abhipedia powered by Abhimanu IAS. Friends, tropical cyclone Amphan के बाद एक नेक्स्ट साइक्लोन फॉर्म हो चुका है और ये हमारे कोस्टल एरियाज को हिट करने वाला है। इस साइक्लोन का नाम है Cyclone Nisarga. आपको याद रखना है tropical cyclone एम्फान फॉर्म हुआ था बे ऑफ बंगाल में, but tropical cyclone Nisarga form हुआ है अरेबियन सी में। Tropical cyclone एम्फान ने हिट किया था हमारे ईस्टर्न कोस्टल एरियाज को, but tropical cyclone Nisarga hit करेगा हमारे वेस्टर्न कोस्टल एरियाज को। यस फ्रेंड्स, तो ये साइक्लोन फॉर्म हो चुका है और इसकी वार्निंग आईएमडी ने दे दी है। आज के लेक्चर में हम इस साइक्लोन को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, फर्स्ट आपको याद रखना है इस साइक्लोन को नेम दिया है बांग्लादेश। यस, तो नाम दिया है इसको बांग्लादेश ने। ओके फ्रेंड्स, आईएमडी ने इसके बारे में वार्निंग दी है ऑन थर्टी फर्स्ट ऑफ मई और इसको दिया गया है रेड कलर कोड। उस वेदर कंडीशन को आईएमडी रेड कलर कोड देता है जिसमें जान माल का नुकसान हो सकता है। ओके, अब बात करते हैं कि फर्स्ट ये फॉर्म कहाँ हुआ। फ्रेंड्स, आईएमडी ने बताया है एक लो प्रेशर डेवलप हुआ है east central Arabian Sea and Lakshadweep island. Yes, तो यहाँ पर लो प्रेशर डेवलप होता है। फर्स्ट आपको ये रखना है लो प्रेशर बनता है, उसके बाद डिप्रेशन फॉर्म होता है। डिप्रेशन के टाइम पर गेल विंड चलती हैं और जब गेल विंड चलती हैं देन हम साइक्लोन को नेम देते हैं। तो फ्रेंड्स, गेल विंड चलने लगी हैं। ओके, आईएमडी ने आगे बताया है फर्स्ट ये साइक्लोन मूव करेगा नॉर्थवर्ड डायरेक्शन में। तो फर्स्ट ये मूव करेगा टुवर्ड्स नॉर्थवर्ड डायरेक्शन और उसके बाद इसकी डायरेक्शन थोड़ी सी चेंज होगी और ये नॉर्थ ईस्ट हो जाएगी। फ्रेंड्स, सबसे ज़्यादा खतरा हमारे कोस्टल एरियाज को है वो हैं गुजरात के कोस्टल एरियाज एंड महाराष्ट्र के। ओके फ्रेंड्स, तो गुजरात एंड महाराष्ट्र यहाँ पर हाई अलर्ट इश्यू कर दिया गया है। नेक्स्ट आईएमडी ने बताया जब ये साइक्लोन लैंडफॉल करेगा देन इसमें विंड स्पीड होगी 105 से लेकर 115 किलोमीटर पर आवर तक और ये बढ़कर 125 किलोमीटर पर आवर भी हो सकती है। तो बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा एंड गुजरात और महाराष्ट्र के कोस्टल एरियाज को जब ये हिट करेगा फ्रेंड्स तो वहां पर नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता है। ओके, सेकंड आपको याद रखना है हैवी रेनफॉल भी होगी कोस्टल एरियाज में, ये भी आईएमडी ने वार्निंग दी है। Okay students, next very important आपको याद रखना है अभी कुछ important cyclone Bay of Bengal and Arabian Sea में आए हैं तो उनके नेम आपको याद रखने हैं। ओके, तो देखिए फैनी एंड एम्फान, ये दो मेन साइक्लोन, tropical cyclones ये आए हैं बे ऑफ बंगाल में। ओके, ये फॉर्म हुए बे ऑफ बंगाल में और इन्होंने हमारे ईस्टर्न कोस्टल एरियाज को हिट किया है। वायु, वायु 2019 में ये फॉर्म हुआ था, तो वायु एंड Nisarga जो अभी हमें हिट करने वाला है, तो वायु एंड Nisarga ये फॉर्म हुए हैं अरेबियन सी में। तो एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर से देखिए, Fani and Amphan Bay of Bengal में and Vayu and Nisarga Arabian Sea. Next discuss करते हैं आईएमडी के colour code. Friends, IMD weather forecast के लिए डेली कलर कोड यूज करता है। ओके, और ये फोर कलर कोड यूज करता है। तो फर्स्ट कलर कोड की बात करते हैं। फर्स्ट कलर कोड है रेड। Nisarga को कौन सा दिया गया है colour code? Red colour code. Okay, इसमें बताया जाता है कि आप अब एक्शन लीजिए, very important, take sorry take action. Second, extremely bad weather is expected. Yes student, बहुत बुरा मौसम हो सकता है, जान माल का नुकसान हो सकता है, खुद को बचाइए एंड दूसरों को भी बचाने का ट्राई करिए। ओके फ्रेंड्स, ट्रेवल डिसरप्ट हो सकता है एंड पावर सप्लाई भी आपकी इंटरप्ट हो सकती है। तो ये होता है रेड कलर कोड। ओके, अगर किसी वेदर कंडीशन को दिया गया, किसी वेदर कंडीशन को जब भी दिया जाता है, then friends आप समझ सकते हैं उसमें रिस्क बहुत ज़्यादा होती है। ओके, सेकंड कलर कोड की बात करते हैं। सेकंड कलर कोड को हम बोलते हैं ऑरेंज और एम्बर कलर कोड। ओके, इस कलर कोड का मतलब होता है बी प्रिपेयर्ड, तैयार रहिए। तो अब देखिए दोनों में डिफरेंस समझिए। रेड में क्या था? टेक एक्शन, अब आपको एक्शन लेना है, बट ऑरेंज में क्या है? तैयार हो जाइए। अभी एक्शन की बात नहीं हो रही है, बट तैयार रहिए। इसमें भी एक्सट्रीमली बैड वेदर कंडीशन हो सकती है। ओके, ट्रेवल डिले हो सकता है, रोड एंड जो हमारे रोड एंड रेल नेटवर्क है उनको बंद किया जा सकता है और पावर सप्लाई भी इंटरप्ट हो सकती है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पर ऑरेंज कलर कोड जब दिया जाता है then जान मान का जो नुकसान होता है उसकी संभावना कम होती है और वो नहीं के बराबर होती है। तो आपको याद रखना, रेड में क्या होता है कि आपकी जान जा सकती है, उसमें आपको रेडी रहना है दूसरों को बचाने के लिए और खुद को बचाने के लिए। ओके, तो रेड एंड ऑरेंज। नेक्स्ट बात करते हैं येलो। फ्रेंड्स, येलो का मतलब है बी अपडेटेड। अपडेट कैसे करना है? तो अपडेट करना है, सॉरी, तो be updated, yes be updated. Update कैसे होना? तो आईएमडी, आईएमडी जो आपको बता रहा है उसको देखते रहिए और अपडेट करते रहिए। Okay, severely bad weather is possible, yes very important, severely bad weather is possible. Okay friends, next देखिए green, no action required.
तो आपसे क्वेश्चन पूछा सकता है कौन-कौन से कलर यूज करता है या कलर कोड हैं आईएमडी के पास, तो आपको बताना है red, orange, yellow and green. Difference आपसे पूछा सकता है, डिफरेंट स्टेटमेंट आपको दिए जा सकते हैं, इसके लिए भी आपको रेडी रहना है। ओके स्टूडेंट्स, तैयारी करते रहिए और आपको प्रीलिम्स हर हाल में क्लियर करना है। ओके, रुकना नहीं है, थकना नहीं है और क्लियर करना है, आगे बढ़ते जाना है। Okay, thank you very much.